अस्सलाम वालेकुम, welcome to another biology lecture। और आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है viroids। Viroids are the smallest known pathogen। Viroids क्या हैं? सबसे छोटे पैथोजन हैं। पैथोजन ऐसा एजेंट होता है जो डिजीज़ काज करने की सलाहियत रखता है। सो viroids क्या हैं? पैथोजन है। और पैथोजन ज़रूरी नहीं है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म ही होंगे। Pathogen can be protein like prions, pathogen can be viroids। और ये जो हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म नहीं है, हम इन्हें लिविंग पार्टिकल कह सकते हैं। Okay, so viroids are the smallest known pathogen and so pathogen जहाँ पर आया तो इसका मतलब है कि ये डिजीज़ काज करने की सलाहियत रखते हैं और मोस्टली इनकी डिजीज़ेज़ आपको प्लांट्स के अंदर देखने को मिलेंगी। सो देखते हैं कि एग्जैक्टली viroids हैं क्या, इनकी स्ट्रक्चर कैसी होती है, इनकी कंपोजिशन क्या होती है, ये सब इस लेक्चर में देखेंगे। Okay, so here we have a structure of virus। Virus तो आप अभी तक अच्छे तरीके से जान गए होंगे और हम जानते हैं कि वायरस में एटलीस्ट दो चीज़ें लाजमी प्रेजेंट होती हैं, nucleic acid plus protein, right. So here we have a structure of virus। इसका जो न्यूक्लिक एसिड है वो RNA है और इसके ऊपर एक प्रोटीन कोट है। अब इस वायरस को जब हम naked कर देते हैं, इसकी प्रोटीन कोट को हटा देते हैं, तो पीछे क्या बचा? Circular RNA। अब ये जो circular RNA है इसे वायरॉइड कहा जाता है। सो वायरॉइड क्या है? सिंपली पीस ऑफ RNA है इन circular फॉर्म। ठीक है, मैंने आपको समझाने के लिए बताया कि वायरस को अगर हम naked कर देते हैं, उसको नंगा कर देते हैं, तो पीछे क्या बचता है? वायरॉइड बचता है। सो ऐसे भी कुछ एजेंट हैं जो इन्फेक्शन काज करने की, replication काज करने की सलाहियत रखते हैं without having a protein coat, और उन एजेंट्स को वायरॉइड कहा जाता है। So it is just a piece of circular RNA। और ये जो RNA है ये प्रोटीन को कोड नहीं करता। मोस्टली हम देखते हैं RNA messenger RNA का रोल परफॉर्म करता है और मैसेंजर RNA से फिर प्रोटीन की सिंथेसिस होती है। सो वायरॉइड का जो RNA है वो प्रोटीन को कोड नहीं करता। क्यों करेगा प्रोटीन को कोड? इसकी कुल कायनात ही circular RNA है, इसको प्रोटीन की ज़रूरत ही नहीं है, तो ये प्रोटीन को कोड भी नहीं करेगा। So this is what we known till now is a viroid। Okay, viroid first time 1971 के अंदर डिस्कवर हुआ एक डिजीज़ के अंदर जिसे potato spindle tuber disease कहा जाता था, और इसमें जो वायरॉइड निकला उसे potato spindle tuber viroid कहते हैं। ये डिजीज़ बहुत बड़े पैमाने पर डिस्ट्रक्शन काज कर रही थी पोटैटोज प्लांट के अंदर, और पोटैटो जो ट्यूबर होता है उसकी शेप चेंज हो रही थी, वो स्पिंडल टाइप लंबे लंबे लंबी लंबी उनकी स्ट्रक्चर हो रही थी और उनकी ग्रोथ रुक रही थी। तो साइंटिस्ट ने देखा कि कोई ऐसा एजेंट नहीं है जो डिजीज़ काज कर रहा है, बल्कि जस्ट कोई पीसेस ऑफ RNA उनको देखने को मिले और उनका नाम वायरॉइड, जहाँ से वायरॉइड की डिस्कवरी हुई। एनीवे, अभी तक हमें 30 viroids मिल चुके हैं, 30 viroids अभी तक डिस्कवर हो चुके हैं।
और वायरॉइड क्या है? पीस ऑफ RNA है। और RNA क्या है? न्यूक्लियोटाइड की कंपोजिशन से मिलकर बना होता है। RNA किससे मिलकर बना होता है? न्यूक्लियोटाइड से, राइट। सो इनकी जो लेंथ होती है वो होती है 120 टू 475 न्यूक्लियोटाइड, यानी 30 वायरॉइड में जो वेरिएशन अभी तक मिली है 120 टू 475 न्यूक्लियोटाइड। सो ये बहुत स्मॉल प्रोपोर्शन है, yet it is able to cause disease, right. So diseases देखते हैं कि कौन कौन सी डिजीजेज ये कॉज करते हैं। coconut cadang cadang viroid, ये एक ऐसा वायरॉइड है जो कोकोनट के अंदर डिजीज़ काज करता है, कोकोनट ट्री के अंदर डिजीज़ काज करता है। इसमें इसके वेरियस symptoms होते हैं। कोकोनट ट्री जो है उसकी स्टंटेड ग्रोथ हो जाती है, उसका जो नट है वो, उसका जो फ्रूट है वो राउंड शेप का हो जाता है और वो नरम हो जाता है, इतना नरम हो जाता है कि चिड़िया जो है वो भी चोंच से उसको तोड़ सकती है। सो इस डिज़ीज़ से बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हुई मोस्टली फिलीपींस के अंदर। जब ये ब्रेक थ्रू हुआ तो साइंटिस्ट को पता चला ये वायरॉइड की वजह से ये डिज़ीज़ काज हो रही है। और potato spindle tuber viroid and many other plant diseases viroid की वजह से काज होती हैं। Anyway, in human hepatitis D is also thought to be caused by viroid. Humans के अंदर हेपेटाइटिस डी की जो डिजीज़ है वो भी सोचा जाता है कि वायरॉइड की वजह से काज होती है। Yet it is not authentic, अभी इसके ऊपर और भी रिसर्च और डिस्कवरी ज़रूरत है। एनीवे, अब देखते हैं कि वायरॉइड इन्फेक्शन कैसे काज करते हैं, क्योंकि वायरॉइड कोई प्रोटीन को कोड नहीं कर रहे, तो ये कैसे इन्फेक्शन काज कर रहे हैं। होते रहे मल्टीप्लाई, बॉडी को कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, प्लांट की बॉडी को। एनीवे, देखते हैं कि कैसे ये डिजीज़ काज करते हैं। So here we have a viroid, ये एंटर होते हैं through plasmodesmata. Plasmodesmata cell wall के अंदर पोर्स होते हैं, उनके ज़रिए सेल के अंदर एंटर होता है। या तो कुछ टाइप के वायरॉइड क्लोरोप्लास्ट के अंदर रेप्लिकेट होते हैं, कुछ न्यूक्लियस के अंदर रेप्लिकेट होते हैं। क्यों? न्यूक्लियस और क्लोरोप्लास्ट के अंदर आपको पता है एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं जो उनके अपने होस्ट के अपने DNA को रेप्लिकेट करवाते हैं, जैसा कि DNA polymerase, RNA polymerase, जिससे क्या है RNA replicate होता है, DNA polymerase से DNA replicate होता है। सो सपोज ये वायरॉइड न्यूक्लियस के अंदर एंटर हो गया, ये वायरॉइड की टाइप्स पर है, कुछ क्लोरोप्लास्ट में रेप्लिकेट होते हैं, कुछ न्यूक्लियस के अंदर। So this viroid enters inside the nucleus और यहाँ पर जाकर इसने होस्ट की जो RNA polymerase enzyme है उसको यूज़ करके अपनी कॉपीज़ बनाना शुरू कर दी। फर्स्टली ये लॉन्गेट होकर सीधा हो जाएगा, इसका जो फोल्डिंग, जो इसकी लाइगेशन है वो टूटेगी, राउंड स्ट्रक्चर टूटेगी, सीधा होगा और इससे जो है नए RNA की कॉपीज़ बनती जाएंगी। अब बहुत सारी कॉपीज़ बनेंगी तो एक और एंजाइम होता है जिसे लाइगेज बोलते हैं, वो इन स्ट्रक्चर्स को दोबारा से वायराइड को राउंड circular बनाते जाएंगे। लाइगेज का काम क्या होता है? जोड़ना, दो न्यूक्लियोटाइड को आपस में जोड़ना।
तो एंड सीक्वेंस आकर जोड़ेंगे तो एक राउंड सी स्ट्रक्चर दोबारा से वायरॉइड बन जाएगा। तो यहाँ पर बहुत सारी कॉपीज़ बन जाती हैं और प्लाज्मोडेस्मेटा के ज़रिए ये वायरॉइड फिर निकलता है, दूसरे सेल्स में जाता है, वहाँ पर अपनी replication करता है। तो ये replication से हमें यह नहीं समझ आई कि ये डिजीज़ कैसे काज करता है। ये तो हमें पता चला कि वायरॉइड रेप्लिकेट कैसे करता है, अपनी नंबरिंग कैसे इंक्रीज़ करता है। सो एक्चुअली में होता क्या है, ये वायरॉइड का जो RNA है ये इस प्लांट यानी इस होस्ट के अंदर कुछ स्पेसिफिक जीन्स होते हैं, ठीक है, और उन जीन्स का काम सपोज हीट शॉक प्रोटीन को कोड करने वाले जीन, यानी ऐसी प्रोटीन जो कि प्लांट को स्ट्रेसफुल कंडीशन से बचाती है, उन जीन के साथ ये RNA के पीसेस अटैच हो जाते हैं, इस वायरॉइड के पीसेस अटैच हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो जीन कोड नहीं हो सकता। और इस मैकेनिज़्म को RNA silencing और RNA interference कहा जाता है। ये डिटेल्ड टॉपिक है, इस पर फिर कभी बहस करेंगे। सो जस्ट सिंपल कंसेप्ट क्या है कि ये वायरॉइड जो हैं ये RNA silencing का रोल प्ले करते हैं, यानी जीन को जाकर साइलेंस कर देते हैं। जब जीन को RNA का पीस साइलेंस कर रहा होता है उसे RNA silencing बोलते हैं। सो इस तरीके से ये साइलेंस कर देते हैं स्पेसिफिक जीन को, और स्पेसिफिक जीन सपोज ऐसा जीन जो हीट शॉक प्रोटीन, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दी, तो स्ट्रेसफुल कंडीशन से वो प्लांट बच नहीं पाता, तो इस तरीके से उसके अंदर डिजीज़ उससे रिलेटेड, उस जीन से रिलेटेड डिजीज़ बिल्ट होना शुरू हो जाती है, क्योंकि वो उसको काउंटर नहीं कर पाता। एनीवे आगे चलते हैं। symptoms क्या है? The viroid work as RNA silencing cause disease, ये मैंने आपको बता दिया। symptoms में आपको स्टंट ग्रोथ यानी उस प्लांट की ग्रोथ रुक जाएगी, deformation of leaves and flowers यानी जो फ्लावर और लीव्स हैं उनकी डिफॉर्मेशन होगी, अच्छे तरीके से फॉर्मेशन नहीं हो पाएगी। क्लोरोसिस, क्लोरोसिस एक ऐसा फिनोमेना है जिसमें प्लांट के लीव्स का कलर येलो होना शुरू हो जाता है, यानी नेचुरल ग्रीन से शिफ्ट होना शुरू हो जाता है because of lack of iron, mostly ये देखने को मिलता है। स्टेम नेक्रोसिस यानी उसका जो स्टेम है उसमें टिश्यू डेड होना शुरू हो जाते हैं और इसको डेथ भी बोलते हैं, और जिसकी वजह से प्लांट की डेथ भी पॉसिबल होती है। So these are the symptoms of diseases caused by viroid. Anyway transmission की तरफ चलते हैं कि ये वायरॉइड की transmission कैसे होती है। पहले तो वायरॉइड जो है प्लांट के अंदर एंटर हुआ, प्लाज्मोडेस्मेटा से होता हुआ फ्लोएम में जाता है, फ्लोएम से होता हुआ पोलन और ओव्यूल हर एरिया में प्लांट के पहुंच जाता है, ठीक है, फ्लोएम से होता हुआ। Anyway, viroid enter the pollen and ovule from where they are transmitted to the seed. When the seed germinate, the new plant become infected. अब पोलन और ओव्यूल में चला जाता है और उधर से जब पोलिनेशन होती है सीड बनता है, तो सीड में भी ये वायरॉइड एंटर हो जाता है और सीड से जब न्यू जर्मिनेशन होगी, नया बेबी प्लांट बॉर्न होगा, तो उसके अंदर भी वायरॉइड की डिजीज़ काज हो जाएगी। Okay, viroid can also be transmitted among plants by contaminated farm machinery.
ऐसी मशीनरी जो फार्म पर यूज़ की जाती है, ट्रैक्टर और दूसरी ऐसी मशीनरी जिससे हम यूटिलाइज़ करते हैं, और ऐसे प्लांट के साथ उसका कॉन्टिमिनेशन हो चुका है, उसकी अटैचमेंट हुई है जिसमें viroids प्रेजेंट थे, तो दूसरे प्लांट के साथ जब कॉन्टेमिनेशन होगी, वहाँ पर कोई अटैचमेंट होगी उस मशीनरी की, तो वहाँ पर भी वो डिजीज़ ट्रांसफ़र होगी, वायरॉयड ट्रांसफ़र हो जाएंगे। एंड आल्सो इंसेक्ट भी पॉसिबल हैं वायरॉयड को ट्रांसफ़र करने के लिए। इंसेक्ट एक प्लांट से खुराक लेंगे तो उन इंसेक्ट्स के अंदर भी वायरॉयड एंटर हो जाएगा, दूसरे हेल्दी प्लांट पर बैठेंगे वहाँ पर अपना फूड लेंगे तो वायरॉयड उस प्लांट में भी इंटर हो जाएगा। So that is how the viroid diseases transmit from one plant to another. तो prevention की अगर हम बात करें तो इन चीज़ों को अगर हम प्रिवेंट करते हैं, हम सीड क्वालिटी अगर देखें, ऐसा सीड लें जो बहुत ट्रस्टेड है, हम जानते हैं कि इस प्लांट को कोई डिजीज़ नहीं थी, तो उससे बचा जा सकता है। फिर फार्म मशीनरी जो है वो ध्यान से इस्तेमाल करें, न्यू इक्विपमेंट यूज़ करें और इंसेक्टिसाइड यूज़ करें, और इंसेक्ट से बचने के और भी काफ़ी तरीके हैं वो इस्तेमाल करें, तो हम इन डिजीज़ेस को कंट्रोल कर सकते हैं जो वायरॉयड की वजह से होते हैं। होपफुली आपको मेरा ये लेक्चर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए मुझे इजाज़त दें। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।